Hello friends, welcome back to my channel. तो आज का रेसिपी है gobhi ka paratha. गोभी के paratha बहुत से लोग बहुत से तरीके से बनाते हैं और बहुत से लोगों की प्रॉब्लम्स होती है कि फीलिंग्स अच्छी नहीं होती है, बेलते वक्त टूट जाती है। तो मैं जो तरीका बताने वाली हूँ बहुत ही ईजी है। तो गाइज, मेरा रेसिपी आप देखने से पहले मुझे प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, आप नए हैं तो ये बिल्कुल फ्री होता है। और आप बेल दबा के उसमें ऑल में क्लिक कर लेना और लाइक भी कर देना। तो चलिए, अब यहाँ गोभी ली हूँ मैं। गोभी यहाँ पे मैं अच्छे से काट ली हूँ और इसे साफ़ कर ली। इसमें कीड़े भी होते हैं तो आप इसे अच्छे से गर्म पानी से धो लीजिएगा। और अभी क्या है कि मैं इसे माइक्रोवेव करने वाली हूँ पाँच मिनट तक। तो अगर आपके पास माइक्रोवेव है तो आप कीजिए, नहीं तो आप इसे कद्दूकस करके भी ले सकते हैं। तो जनरली सबके घर में होते हैं। तो अभी मैं इसे पाँच मिनट लगा देती हूँ और यहाँ पे मैं इसे बस अब हो गया ये पाँच मिनट। और देखिए हमारा गोभी अब पक गया है। और अब मैं इसे निकाल लेती हूँ माइक्रोवेव से और मैं अभी दिखाती हूँ कि ये कैसा पका है। तो यहाँ पे मैं एक गोभी को अपने हाथ में लूँगी और इसे दबाऊँगी तो ये एकदम सॉफ्ट हो गया है। तो गाइस, इसे कुछ भी नहीं करना है। अब आप इसमें एक मैसर लीजिए और इसे मैश कर दीजिए। अगर पा-, आपके पास नहीं है मैसर तो आप हाथ से भी कर सकते हैं। हाथ से आप दबाते हुए कीजिएगा तो आराम से हो जाएगा। अभी मैं यहाँ पे एक पैन ली हूँ, उसमें गरम करके एक तेल डाली हूँ और तेल एकदम गर्म हो गया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ छोटी सी चम्मच से जीरे डाल रही हूँ, आप अपने अनुसार ले लीजिएगा। यहाँ मैं कटी हुई मिर्ची डाल रही हूँ और लहसुन डाल रही हूँ। तो लहसुन डाल के थोड़ा सा आप, अ, दो, दो सेकेंड के बाद मिर्ची डाल दीजिए। मिर्ची के बाद मैं यहाँ पे कटे हुए प्याज डाल दे रही हूँ। तो एक छोटा प्याज आप काट के ले लीजिएगा और इसे पूरा भूनना नहीं है, बस थोड़ा इसका कलर चेंज हो जाए, बस इतना ही भूनना है। तो इसे भूनने के भून रही हूँ मैं यहाँ पे। और देखिए ये भून गया। मैं इसमें थोड़े मसाले ऐड कर रही हूँ। तो मैं यहाँ पे आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल रही हूँ, आधा चम्मच मिक्स मसाला डाल रही हूँ। अगर आपके पास मिक्स मसाला नहीं है तो आप थोड़े से जीरे के पाउडर और धनिया पाउडर डाल दीजिए, वन फोर्थ वन फोर्थ। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ थोड़े से गरम मसाले और सबको डाल के मिक्स कर दूंगी। और मैं यहाँ पे गोभी, यहाँ पे जो मैश किया हुआ गोभी था ना वो डाल दी और उस पर से हनी-, हरा धनिया डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया और ये हमारा फिलिंग रेडी है। तो यहाँ पे चलिए, मैंने आटा पहले से गूंद के रखा था। आप अगर आटे गूंद रहे हो तो आप उसमें हल्का नमक डाल दीजिए और उसके बाद गूंदिएगा। तो यहाँ पे देखिए एक मैंने आटे की लोई ली हूँ और इसे मैं होल बनाती हूँ। ऐसे जैसे स्टफिंग करते हैं ना कोई भी पराठे के, वैसे आपको स्टफिंग करना है इसे भी। और इसका होल एकदम अच्छा से बनाइएगा और इसे एक चम्मच के सहारे दबाते हुए इसे हल्का डालिएगा और ऊपर में दोनों साइड से इसे अच्छा से पैक कीजिएगा। देखिए मैं जैसा कर रही हूँ ऐसे ही करना और इसको राउंड राउंड कर देना है। और अब यहाँ पे मैं सूखे हुए आटे से की सहायता से इसे अच्छे से बेल लूँगी। तो गाइस बेलना बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। अगर gobhi ka paratha, अगर आपका फीलिंग्स अच्छा बनेगा तभी आपका, आप अच्छे से बेल पाओगे। तो यहाँ देखिए मेरा फीलिंग्स एकदम सूखा हुआ अच्छा बना है।
और ऐसे ही देखिए मैं कैसे इसे रोल करके बेल रही हूँ। गाइस इसे ज़रा भी दबा के नहीं बेलना है, आप इसे हल्के हल्के बेलन से हल्के हल्के करके बेलिएगा तब ये नहीं फटेगा और एकदम अच्छे से ये बेल, बेला जाएगा। तो यहाँ पे मैं इसे अच्छे से बेल ली हूँ और अब चलिए यहाँ पे एक तवा भी मैंने रख लिया है गरम करके। तो यहाँ पे मैं देखिए हमारा कितना अच्छा से बेल के तैयार हुआ, कोई फटा नहीं साइड साइड में। तो यहाँ मैं गरम तवे में डाल दी हूँ। अब मैं थोड़े से एक साइड से पक जाए फिर मैं इसे पलट दूँगी। तो यहाँ मेरा थोड़ा पक गया, मैं इसे पलट देती हूँ। और अब मैं ऊपर के लेयर में ऑयल लगाती हूँ और ऑयल लगा के आगे पीछे दोनों अच्छे से पलट पलट के सेक लेती हूँ। तो यहाँ देखिए किनारों में एकदम अच्छे से दबा दबा के आपको सेकना होगा, नहीं तो ये कच्चा रह जाएगा। और देखिए मेरा paratha बहुत ज़्यादा मोटा नहीं है, मोटा में थोड़ा कच्चा कच्चा लगता है। तो यहाँ पे देखिए paratha का एकदम परफेक्ट साइज है और इसका थिकनेस भी परफेक्ट है। तो gobhi ka paratha अगर इस तरह से मिल जाए ना गाइस तो मज़ा आ जाता है खाने में। तो देखिए मैं यहाँ पे कितने अच्छे से इसे सेक ली हूँ और हमारा लगता है कि एक paratha रेडी हो गया है। और देखिए हम, मैं एकदम इसे प्लेट में निकाल ले रही हूँ ऐसे। तो यहाँ पे मैं बाकी सारे पराठे भी ऐसे ही बना लूँगी। तो यहाँ पे मैं सारे पराठे बना ली हूँ। देखिए मेरा सारा paratha यहाँ बन के रेडी है। और अब मैं दिखाती हूँ इसे इसे तोड़ के। देखिए एकदम कितना लेयर है इसका, लेयर एकदम फीलिंग्स देखिए कितना अच्छा से भरा हुआ है इसके अंदर। और हमारा gobhi ka paratha देखने में कितना टेस्टी लग रहा है ना, और खाने में भी इतना ही टेस्टी लगता है। ये तो सुबह सुबह मिल जाए ना gobhi ka paratha तो फिर क्या बात है। तो मैं सुबह सुबह ये गोभी के पराठे बनाई हूँ और इसके साथ मैं दही और सॉस ली हूँ। तो आप भी इंजॉय कर सकते हैं मेरे इस तरीके से बना के। तो गाइज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको कैसा लगा मेरा गोभी के पराठा का रेसिपी, और ट्राई ज़रूर करना और ट्राई करके बाद बताना कि कैसा बना था। तो गाइज़ मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप न्यू हैं तो, और कमेंट में ज़रूर बताइएगा और शेयर भी कर देना अपने दोस्तों के साथ, और एक लाइक तो बनता है। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.